नमस्कार विद्यार्थियों राजकिस नातकुत्तर महा विद्याले देवली के यूट्यूब चैनल पर आपका पुनह स्वागत है हमारे आज के पठन पाठन का विशह है चायावाद के आधार स्थम्ब एवं सूप्रसिद्ध कवी श्री जयाशंकर प्रसाद द्वारारचित कामाईनी का श्रद्धा सर्ग इस श्रद्धा सर्ग का भाग पंद्रह इस भाग पंद्रह के अंतरगत जो पध्यांश लिया गया है वे आपको स्क्रीन पर दृष्टिकत हो रहा होगा यह मनु के प्रती श्रद्धा का कथन है आईए सरप्रथम इसका सैस्वर वाचन करते हैं विधाता की कल्यानी श्रिष्ट सफल हो इस भूतल पर पूर्ण पटें सागर विखिरें ग्रह पुंज और ज्वाला मुखियां हो चूर्ण उन्हें चिन्गारी सद्रशक सदर्प कुचलती रहे खड़ी सानंद आज से मानव ता की कीर्त अनिल भू जल में रहे न बंद जलदी के फूटें कितने उत्स द्वीप कच्छप डूबें उतराएं किन्त वै खड़ी रहे द्रड मूर्त अब्युदय का कर रही उपाय विश्व की दुरबलता बल बने पराजय का बढ़ता व्यापार हसाता रहे उसे सविलास शक्त का क्रीडा मैं संचार शक्त के विद्युत कण जो व्यस्त विकल विखरे हैं हो निरुपाय शक्त के विद्युत कण जो व्यस्त विकल विखरे हैं हो निरुपाय समनवे उसका करे समस्त विजईनी मानवता हो जाए यह था इसका सविलास वाचन आईए इसके कुछ कठीन शब्दों के जो अर्थ हैं वो जान लेते हैं कल्यानी शब्दाया है कल्यानी का अर्थ है मंगलमाई जो मंगल कारक होती है शुब होती है वह कल्यानी चून का अर्थ है चूर चूर उसको कण कण में विभक्त कर देना कण कण में विखेर देना सदर्प का अर्थ है गर्व के साथ अनिल का अर्थ है वायू और इसका यहां लक्षार्थ लिया गया है आकाश से द्वीप कच्छप का अर्थ है द्वीप रूपी कच्छप कच्छप कच्छूँ को कहा गया है क्रीडामे का अर्थ है खेल भावना से निश्पादि तत्वा लीला रूप और निरुपाय का अर्थ है उपाय रहित जिसका कोई उपाय नहीं हो आई इसका प्रसंग का अध्यन करते हैं प्रसंग के अंतरगत जिन तीन बातों को हम समाहित करते हैं उसमें पहले हैं कवी तो कवी हैं जय शंकर प्रसाद ग्रंत है कामाईनी और कामाईनी का श्रद्धा सर्ग संदर्ब में हम लिख सकते हैं कि एका की वे निराश मनु को श्रद्धा समझाते हुए जीवन में सानंद बढ़ते रहने की प्रेणा देते हुए सही योगनी के रूप में रहने का प्रस्ताव देती है तथा वे मनु की सफलता की कामना करती है उसे हिम्मत बनाए रखने का अनरोध करती है उससे उत्साह दिलवाती है ये इसके तीन अतथ्य हो गई आईए अब इससे संबंदित पद्याश से संबंदित इसका भावार्थ जान लिया जाए अर्थ जान लिया जाए तो पहली दो पंग्तियां हम ले लेते हैं विधाता की कल्याणी श्रिष्ट सफल हो इस भूतल पर पूर्ण पटें सागर बिखरें ग्रह पुंज और ज्वाला मुखियां हो चूर्ण श्रद्धा कह रही है मनु को कि इश्वर ने इस जगत की श्रिष्टी प्राणियों के कल्यान के लिए की है तुम्हारा सद उद्योग अथवा अच्छा उद्योग या अच्छा कार्य उस महान उद्देश्य की सम्यक पूर्ती में सहायक सिद्ध हो अपने अभियान में तुम्हारे लोकमंगलकारी प्रेत्न में बाधक समुद्र पर करिस्थल बन जाएं मनुष्य के भाग्य पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाले जो अशुब घ्रे हैं उनका समुचिन भिन्न हो जाए मानवता को संतप्त करने वाले ज्वाला मुकी परवत चूर चूर होकर धूल में मिल जाएं और तुम्हारा लक्ष निर्विग्न सिद्ध हो जाए तुम्हें अपना लक्ष प्राप्त करने में कोई बाधा नहीं आए उन्हें चिनगारी सद्रश सदर्प कुचलती रहे खड़ी सानंद आज से मानवता की कीर्थी अनिल भूजल में रहे न बंद आगे श्रदा के रहे हैं कि मानवता के पुजारी तथा यश के अभिलाशी मनस्वी वीर उपरियुक्त विगनबाधाओं को तुच्छ चिनगारी की भांती द्रड़ता गर्व एवं हर्शोल लास के साथ कुचलते हुए अविचल भाव से प्रशश तपत पर आगे बढ़ मानवता की जो ख्याती पता का है मानवता की प्रसिद्धी का जो ध्वज है वह जल प्रतिवी और आगाश में सर्वत्र निरंतर फहराता रहे उसे कोई रोकने वाला नै हो जलदी के फूटें कितने उत्सद्वी पकच्छप डूबें उतराएं किन्तु वह खड़ी रहे द भोर संकट की अवस्था में प्रचंड तूफान आने पर भी मानव जाती विचलित नै हो समुद्र के भीतर चाहे जितने उद्दाम श्रोत उमड पड़ें चाहे प्रले का भीशन सागर फिर तरंगाईत हो उठे और उसकी अपार जलराशी में द्वीप समुह कच्छूओं की भाती उपर नीचे होने लगें दूबने उतराने लगें प्रकट होने लगें लुपत होने लगें लेकिन उस विशम परिस्थिती में भी मानवता की जो ठोस प्रतिमा है वह उन्नती की दिशा में निरंतर प्रत्न करती हुई अडिग रहे लगातार बढ़ती रहे दुरोतर शक्ति साली होती जाए विश्व की दुरबलता बल बने पराजय का बढ़ता व्यापार हसाता रहे उसे सविलास शक्ति का क्रीडा में संसार आगे श्रद्धा कहती है कि नवीन श्रस्थि में समग्र संसार की दुरबलता सबलता में परिनत हो जाए यहां समग्र स संसार से तातपर्य मानव जाती से है, ठीक है, वे श्रद्धा चाती हैं, कि जो पूरे संसार में व्याप्त जो मानव जाती हैं, उसके जितनी भी दुरबलताएं हैं, वे सब सबलताओं में परिवर्परिवर्थित हो जाएं, वह अपनी कमजोरियों को त्याग कर अपने सामर्थ का परिचय दे पराजय का जो सिमर्था हुआ कारोबार है और समर्थ वै उल्लसित मानव का खेल भावना से निश्पादित कारे कलाप है वै इस लोक को सदेव प्रसन वै आहलादित करता रहे अर्थार्थ मानव जाती अपनी कमजोरियों पर विजा प्राप्त करके पराजय को सीमित करते हुए अपनी खेल भावना से निरपेक्षब खेल भावना से इस संसार को सदेव प्रसन चित बनाए रखे इसके वातावरण को सदेव आनंद दायक बनाए रखे शक्ति के विद्यूतकण जो विश्त विकलब विखरे हैं हो निरुपाय समनवे उसका करे समस्त विजयेनी मानवता हो जाए अद्भुत पंक्तियां हैं विद्यार्थियों श्रद्धा कह रही हैं इस सर्ग के अंत में कि इस श्रिष्टि में शक्ति का अनंत प्रसार है उसके विद्यूतकण सर्वत्र फैले हुए है परंतु वे विद्यूतकण वह शक्ति अलग अलग है विकीर्ण है अधूरी है लाचार है और इसी कारण से जगत के निर्मान अत्वा लोक कल्यान के लिए अनुपयोगी है उसका लोक कल्यान में उपयोग नहीं हो सकता क्योंकि उस शक्ति के जो विद्यूतकण हैं वे अलग अलग हैं अधूरे हैं एक दूसरे से उनका सामनजस्य नहीं हैं और वे अकेले उतने शक्ति शाली नहीं है कि उससे इस जगत में कुछ अच्छा निर्माण अथ्वा कोई लोक कल्याण हो पाए आता है आवशक्ता किस बात की है कि उन तितर बितर विद्युत कणों की छिटकी हुई बिखरी हुई शक्ति को कैंद्रित करके उने कार्योत पादन में समर्थ बनाया जाए श्रद्धा कह रही हैं कि मेरी कामना है कि मानव जाती शक्ति के उन कणों को एकत्रित करके उनमें पूर्णतह सामंजस्य तथा एक सुत्रता इस्थापित करे जिससे मानवी आदर्शों की प्रतिष्ठा हो सके और इस प्रकार मानवता की विजय पता का अखिल विश्व में न इरंतर लहराती रहे तो बहुत ही सुन्दर पंग्तियां श्रद्धा के और उसका अर्थ वे भाव अर्थ भी उतना ही सुन्दर आईए अब इस पध्यांश से सम्मंदित कुछ भावपक्ष वे कलापक्ष की विशेष्टाइं जान लेते हैं हम लिख सकते हैं कि श्रद्धा म कि सागर ज्वाला मुखियां वे ग्रह पुंच क्रमशे जल थल और नब में आने वाली विगनबाधाओं सम्मंदी विरोधी दत्तों के प्रतीक हैं द्वीप कच्छप शब्द का प्रियोग हुआ है तो द्वीप कच्छप का जो रूप विधान है वे एक गतिशील द्रश द्रश्य विम्ब की रचना करता है जो विशेश रूप से आकरशित करता है प्रले में अत्वा अत्यदिक जल में दीप होते हैं वह बिगड़ जाते हैं बन जाते हैं प्रकट हो जाते हैं लिप्त हो जाते हैं तो द्वीप कच्छप शब्द के प्रियोग द्वारा कवी न उस कलपना को साकार कर दिया है, मूर्त कर दिया, एक द्रश्य विम्बर अचाय है, जो नहीं सिर्फ चाक्षुष है, आखों को आखों के प्रभाव में आने वाला है, बलकि गतिशील भी है, गत्वर भी है, ये परियों आ गया है, परियों की जगे आप पद्य पड़ें, आशाय हैं, आकांग्शाय हैं, आत्मिश्वास हैं, मनोबल है, भविष्य है, उसकी बविष्य के परती जो आस्त है, उसका उद्गाटन किया गया है, और पूरे पद्यांश में उपमावे अनुक्रास अलंकार व्यापत है, आज का ग्रहकार अंकित कर लीजे, जो बहुत ह साधारण है पद्यावतरण में प्रियुक्त अलंकारों का नाम उल्लिक कीजिए दो ही अलंकार थे पद्यांश में उनका नाम आपको समर्ण रखना है आज के लिए बस इतना ही आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद